अमेरिकी राष्टपती जो बाइडन ने एक बार फिर दुनिया के सामने इस्राइल को नसीहत दी है नसीहत ये कि इस्राइल को गजामेन मिर्दोश लोगों की मौत की घटनाओं पर और ध्यान देना चाहिए बाइडन ने यहां तक कह दिया कि इस्राइली प्रधान मंत्री बेंजामिन नेतनियाहू युद्ध के तरीके से इस्राइल की मदद करने के बज़ाए उसे नुकसान पहुचा रहे हैं खालंकि बाइडन ने हमास के खलाफ इस्राइल की करणरवाई के अधिकार पर समर्थन भी जताया है उन्होंने ये भी कह दिया कि वो इस्राइल का साथ नहीं छोड़ेंगे उधर नेतनियाहू ने भी साफ संकेत दे दिया है कि वो अपने रवईये पर बने रहेंगे एसे में ये सवाल खड़ा हो गया है कि क्या बाइडन की नसीहत महच दिखावा है ये सवाल इसलिए भी उठा है क्योंकि बाइडन पहले भी इस्राइल को नसीहत दे चुके हैं मगर इस्राइल पहले की तरह ही अपने अभ्यान में जुटा है गजा से लगातार इस्राइली बधाई भी दी है इस मौके पर उन्होंने कहा ये पवित्र महीना चिंतन और फिर से शुरू करने का समय है इस साल ये महीना काफी पीड़ा दायक समय में आया है गजा में युद्ध ने फिलिस्तिनी लोगों को भयानक पीड़ा पहुचाई है इस युद्ध में 30,000 से जादा फिलिस्तिनी मारे गए हैं जिन में से जादार आम नागरिक हैं इन में हजारों बच्चे भी शामिल हैं कुछ अमेरिकी मुसल्मानों के परिवार के सदस्य हैं जो आज अपने प्रियाजन के जाने के शोक में दूबे हैं इसके साथी बाइडन ने गजा में युद्ध वरा दिशा में काम करना जारी रखेंगे इसमें ये सुनिश्चित करने के लिए दूई राष्ट्र समाधान शामिल है कि फिलिस्तिन और इस्रेल के लोगों समान्त स्वतंत्रता समां सुरक्षा और समरिद्धी मिले इस्थाई शांती की और यही एक मात्र रास्ता है बाइडन कई महीनों से कहते आये हैं कि इसराइल गजा में बड़ी संख्या में आम लोगों की मौत होने के चलते अंतर राष्ट्रिय सहयोग हो सकता है बाइडन ने शनिवार को एक इंट्रिव्यू में कहा था कि उन्हें लगता है कि नेतनियाहू गजा में हमास के खलाप अपने युद के तरीके से इसराइल की मदद करने के बजाए उसे नुकसान पहुचा रहे हैं जब बाइडन से पूचा गया कि क्या गजा के रफा में इसराइली हमला नेतनियाहू के साथ उनके लिए रेड लाइन होगी इस पर बाइडन ने कहा ये रेड लाइन है लेकिन मैं कभी इसराइल का साथ छोड़ने नहीं जा रहा इसराइल की सुरक्षा का मामला अभी का मतलब है नेतनियाहू ने कहा कि अगर बाइडन का मतलब ये था कि वो इसराइल की इच्छाओं या हितों का उलंगहन कर रहे हैं तो वो दौनों ही मामलों में गलत थे मतलब साफ है कि इसराइल फिलहाल किसी नसीहत को लंभीता से लेने के मूड में नहीं दिख रहा